Hi friends, welcome back. मैं मनीष कुमार रावल Kunch Corporation में आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आपको Psychology के बारे में बताने वाला हूं, जिसे हिंदी में मनोविज्ञान कहते हैं। ये एक ऐसा विज्ञान है जिससे आप लोगों के मनोभावों को अच्छे से समझ सकते हैं। इसे मन का विज्ञान भी कहते हैं, जो मनुष्य के व्यवहार को इंगित करता है। इसे चार अलग अलग रूपों में देखा गया है: आत्मा के रूप में, मन के रूप में, चेतना के रूप में और व्यवहार के रूप में। जिसमें सबसे पहला आता है आत्मा के रूप में। मनोविज्ञान को शताब्दियों पहले दर्शन शास्त्र की एक शाखा के रूप में जाना जाता था। सन 1879 में इसे दर्शन शास्त्र की शाखा से अलग कर स्वतंत्र विषय के रूप में घोषित किया गया। फिलोसॉफी वो ज्ञान है जो सत्य व प्रकृति के अनुभवों की व्याख्या करता है। इस व्याख्या में जो अस्पष्ट होता है उसे स्पष्ट करने का प्रयास किया जाता है। Psychology शब्द की उत्पत्ति ग्रीक में यूनानी भाषा के दो शब्द साइकी और लोजिया से मिलकर हुई, जिसमें साइकी मीन्स आत्मा और लोजिया मीन्स अध्ययन करना या विज्ञान था। और उसके बाद साइकोलॉजिया शब्द जो लैटिन भाषा में था वह मार्को मोरालिक द्वारा उनकी बुकों में 15वीं से 16वीं शताब्दी तक यूज किया गया। 1694 में स्टीवन ब्लैंकार्ड द्वारा इसे इंग्लिश में Psychology नाम दिया गया। इस शब्द को उन्होंने पहली बार फिजिकल डिक्शनरी में यूज किया। इस तरह यदि देखा जाए तो Psychology शब्द का मतलब आत्मा का अध्ययन करना या आत्मा का विज्ञान कहलाता है। प्रारंभ में जब मनोविज्ञान की उत्पत्ति दर्शन शास्त्र की एक शाखा के रूप में हुई, तब उसी शाब्दिक अर्थ के आधार पर प्लेटो, अरस्तु व डेकार्ट आदि के द्वारा मनोविज्ञान को आत्मा के विज्ञान के रूप में माना गया। परंतु आत्मा क्या है, इसकी प्रकृति क्या है, क्या इसे देखा जा सकता है, आदि प्रश्नों के उत्तर इन मनोवैज्ञानिकों द्वारा नहीं दिए जाने पर 16वीं शताब्दी के अंत में इस परिभाषा को अस्वीकार कर दिया गया। नेक्स्ट है मन के रूप में। 17वीं शताब्दी में इटली के मनोवैज्ञानिक पोम्पोनोजी ने मनोविज्ञान को मन या मस्तिष्क का विज्ञान माना। लेकिन मन या मस्तिष्क क्या है, इसका अध्ययन किस प्रकार से किया जा सकता है, आदि प्रश्नों के उत्तर नहीं मिल पाने के कारण 18वीं शताब्दी में इस परिभाषा को भी अस्वीकार कर दिया गया। नेक्स्ट, चेतना के रूप में। 19वीं शताब्दी में William Wundt, William James, Wives, James Hulley आदि के द्वारा मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान माना गया। यह सिद्धांत केवल चेतन मन की ही बात करता था, जबकि फ्रायड ने अपने मनोविश्लेषणवादी सिद्धांत से चेतन मन के अलावा अर्धचेतन एवं अचेतन मन को भी बताया था, जिसकी इसमें कोई भी चर्चा नहीं थी। मैकडूगल भी इस परिभाषा के खिलाफ थे तथा उन्होंने अपनी पुस्तक आउटलाइन Psychology में भी चेतना शब्द की कड़ी निंदा की थी। अतः इस परिभाषा को भी अस्वीकार कर दिया गया।
और लास्ट है व्यवहार के रूप में। 20वीं शताब्दी में मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान माना गया और आज तक यही भाषा प्रचलित है। व्यवहार का विज्ञान मानने वाले प्रथम वैज्ञानिक वॉटसन थे। इसके अलावा वुडवर्थ, स्किनर, मैकडूगल, थॉर्नडाइक और हल आदि के द्वारा भी मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान माना गया, जिसे हम अपनी छठी इंद्री भी कहते हैं। मनोविज्ञान की चर्चाएं इतनी होने लगी कि एक वैज्ञानिक विलियम वुंड ने जर्मनी में लिप्जिंग स्थान पर 1879 में प्रथम मनोविज्ञान की प्रयोगशाला स्थापित की। इसीलिए विलियम वुंड को प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक माना जाता है। इसी समय से ही मनोविज्ञान दर्शन शास्त्र की शाखा से अलग होकर स्वतंत्र विषय के रूप में सामने आया। वर्तमान में लिप्जिंग विश्वविद्यालय को कार्ल मार्क्स विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता है। मेरी ये वीडियो यही समाप्त होती है। इससे रिलेटेड आप और भी वीडियो चाहते हैं तो लाइक करें मेरे इस वीडियो को, कमेंट कर ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी, शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ताकि वो भी इन नॉलेजफुल बातों को सीख सकें। Finally, thanks for watching.